क्या आपने उबलते दूद में कस्टड के साथ एक सीक्रेट इंग्रीडियन्ट डाल कर मज़ेदार सा ट्राइफर रेडी किया है अगर नहीं किया तो अब करें घर वालों की रूह ये खाते ही खुशबाश हो जाएगी तो बनाला स्टार्ट करते हैं यहां पे एक जैली का मैंने डिबा लिया है और ये लाल रंग की जैली मैंने बनी बनाई ही मगवाई है इजी लिए शौफ से मिल जाती है गर बनाने बैटती तो रस्पी लंबी हो जानी थी और भी मुझे बथेरे काम होते हैं घर वाले मासी की तरह तो मुझे ते काम करवाते हैं अभी मैंने एक पोना गलास पानी का लिया है शीशे का आपने छोटा गलास ना पानी का लेना है लेकिन फुल गलास ना फुल से थोड़ा कम ही होना चाहिए जब पानी गरम हो जाएगा बॉाइल आ जाएगा फिर आपने जैली एड़ कर देनी है अच्छा जैली एड़ करने के बाद आपने बहुछ जादा पकाते नहीं रहना जैसे ही यह डियृट होगी आपने इतार लेना उतारके आपने एक बतन में शिफ्ट कर देना है जिसमें आप जमाना चाहते हैं तो जब यह थंडा हो जाएगा फिर आपने एक गंटे के लिए फ्रीज में रख देना है आप इस गरम गरम जैली को ऐसे ही लवार्सों की तरह थोड़ी दिर पड़ा रहने देंगे तो जब र कुछ मेरी बर्गर औरियंस भी है तो बचारों को नहीं ना पता चलता कुछ पंजाबी समझ नहीं आती आप मैं कस्टड बनाने की अग्जैक्ट में बिटाती हूं कुछ लोगों को आइडिया नहीं होता कि कितने दूद में हमने कस्टड के कितने चमच आड़ करने हैं पहतर यह है कि आप दूद में ही मिक्स करके फिर शामिल किया करें और कुछ कस्टड नीचे ही चिमड़ गया था कि बाजी न मुझे मिक्स ना करें तो मैंने भी खुर्च करने अच्छी तरह से इसको मिक्स किया तो जब अच्छी तरह से मिक्स होगा उसके बाद ही आपने दूद में एड करना है और दूद में पहले नहीं एड करना जब दूद बॉइल हो जाएगा बाला आना शुरू हो जाएगा फिर आपने एड करना है तो दूद बॉइल होना स्टार्ट हो चुका है थोड़ा सा पकाया पी है आपने थोड़ा थोड़ा करके एड करते जाना और साथ साथ स्पैचुला चिलाते जाना है एक दफा नहीं लगना कस्टर डालते हुए स्पैचुला चिलाना जरूरी है अधरवाइस गुठलियां बंजेंगी तो चीनी भी बैठी मुझे वाज़े लगा रही थी कि बाजी तुम इन्हों पाना पो लगी है मैं कहां वाकी प तो अच्छी तरह से स्पैचुला चिलाते जाएंगे इसको थोड़ा ठीक करना है उसके बाद ही हमने उतारने के बाद मैं इसे पानी में रख दूँगी क्योंकि अगर ज्यादा जल्दी हो तो आप पानी में रखके ठंडा कर सकते हैं अधर्वाइस ये नॉर्मल ही खुद परम पाने के लिएर्दे क्रिम करेंगे और नेको नीचे को सब्सक्राड एक मेरे चैनल पर नहीं है रट बटन को क्लिक करके सबस्क्राबूब अगर आप तिक्टोक से लेहिए जनल के डिरे को सब्सक्राब कर लेंग तो kindly kindly आप repost कर दिया करें और मेरी vlogging देखना चाहते हैं तो उसका link मेरी bio में है आप vlogging भी देख सकते हैं custard की एक layer लगाने के बाद fruit cake की एक layer लगाएंगे fruit cake ज़रा मैंने खुले-खुले ही लगाएंगे अपने पराद से fruit cake मगवाया वो छोटा सा उठाके ले आया बचा fruit cake मैंने कहा था बड़े वाला fruit cake लेके आना तो फिर उसको ही मैंने खुला-डूला करके लगा दिया फिर एक custard की layer लगाएंगे आप उपर केले लगाएंगे केलों को मैंने छोट-छोटे pieces में काट लिया है केले भी कच्चे चूक कर ले आया अब मैं उसको क्या कहूँ जाहर है उसी से सोदा मुझे मगवाना पड़ता है तो वो फिर ना अपनी मर्जी का उठा के ले आता है ट्राइफिल की जब आप layers लगाएंगे आप अपनी मर्जी की लगा सकते हैं मेरा पराथ वो just केले ही चूक कर ले आया उसे मैंने कहा था एपल भी ले आना एपल के छिलके उतार के छीलके वो भी आड़ कर दूँ लेकी लेकन वो just कच्चे केले ही चूक कर लाया अब वो ही मुझे अजब करने पड़े तो आप अपनी मर्जी के मजीद fruits add कह सकते हैं mango का भी addition कर सकते हैं apple का भी, kale का भी लेकिन शुकर है कि jelly जो है वो गर में मजूद थी तो jelly कहती बाजी मैं है ना मैं तेरा साथ दाँगी तो फिर मैंने jelly को निकाला तो jelly जो है ठंडी हो चुकी है सबसे पहले इसके किनारे रिमूव करेंगे उसके बाद cutting जो है jelly के आप अपनी मर्जी की cut कर सकते हैं लेकिन मेरे पास कुछ shapes पड़ी हुई है उसकी मदद से आज हम jelly की cutting करेंगे hearts की shape आप flowers की है और भी बहुत सारी shape पड़ी हुई है तो मैं खाला heart आज बना नहीं है jelly actually red color की है इसलिए hearts ही बनाऊंगी तो उपर इसी की मदद से decor हम करेंगे और extra jelly हम side पे कर लेंगे मेरे बेहन बाईयों को जो नदीदे बच्चे आएंगे ना उनको थोड़ी थोड़ी केस्ट करवा दूँगी जो extra होगी इनको ने छेड़ने दूँगी तो इसकी हम decoration करेंगे और heart मैं खुले खुले ही लगाँगी क्योंकि कम मैं अगर साथा जोड़के लगाती तो वो एक ही line लगनी थी इसलिए मैंने खुले खुले करके सारे hearts जो है वो लगा दिये आप चाहें तो ऐसे भी serve कर सकते हैं लेकिन मेरे पास whipping cream भी पड़ी हुई थी तो मैंने का कि नारों पर जो edges है ना जस्ट वहां पर थोड़ी सी lining कर देती हूं तो मजीद अच्छी look आएगी तो ऐसे आपने डिकोर करके और रैप करके ना फ्रीज में रख दिना या फ्रीजर में रख दिना है एक गेंटे के लिए ये थंडा यक जब हो जाएगा ना ट्राइफल फिर आपने serve करना है मेहमान आए उनको serve का दिना गरवलों को serve का दिना सब खाकर खुशी से पागली हो जाएगे और यही थी आज की recipe मिलेंगे नेक्स recipe के साथ अला हाफीज